फ्रंट साथ के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं MS Word में किस तरीके से आप टेबल बना सकते हैं MS Word में टेबल बनाने के हम तीन तरीके आपको बताने वाले हैं पहला तरीका है MS Word में table बनाने के लिए सबसे पहले आपको table वाले option पर click कर देना है और यहाँ पर आपको जिस तरीके से table जितने भी row और column चाहिए वो आप यहाँ लेकर अपने table को create कर सकते हैं इस तरीके से यह हो गया पहला तरीका आप इस तरीके से आप table को बना सकते हैं दूसरे तरीके से अगर आप table बनाना चाहते हैं चिसको सबसे पहले आप delete कर लेंगे लि电 करने के लिए सबसे पहले आप चाहेंगे layout वाले option पर और यहाँ पर आपको एक option मिलता है delete यहाँ पर click करेंगे और delete table पर आप click कर देंगे और आपका table delete हो जाएगा दूसरी तरीके से table बनाने के लिए आपको सबसे पहले insert tab पर click करना है table पर आना है और नीचे एक option आपको मिलता insert table पर इस पर आपको click कर देना है आपको अपने table के लिए जितने भी row और column चाहिए यहाँ पर आपको type कर देना है जैसे हमें अपने table को बनाने के लिए 10 column और 5 row की जरूरत है तो हम यहाँ पर type कर लेते हैं तो यह number of column पर हम यहाँ पर 10 लिख देंगे इसको delete आप कर देंगे यहाँ पर 10 type कर दें numbers of row पर आप click करके इसको delete कर देंगे और यहाँ पर type कर देंगे 5 इसके बाद आप OK कर देंगे तो इस तरीके से आप table बना सकते हैं MS Word में और दूसरा तरीका है table बनाने का इसको चलिए देख लेते हैं इसके बारे में जानने के लिए सबसे पहले हम इसको delete कर देते हैं delete करने के लिए layout में आ जाएंगे और यहाँ पर delete वाले option पर जाके delete table पर click कर देंगे दूसरे तरीके से table बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको प्लस का sign लगा देना है उसके बाद आपको minus के sign इस तरीके से लगा देना है उसके बाद second number पर भी आपको plus लगा देना है फिर उसके बाद आपको इस तरीके से minus के space दबा देना है इस तरीके से minus लगाने के बाद दुबार आपको plus कर देना है फिर आपको इस तरीके से minus लगा देना है फिर आपको last में plus लगा देना है और आपको enter कर देना है तो इस तरीके से भी आप table बना सकते हैं अगर आप इस table को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो last में click करके आपको enter कर देना है इस तरीके से आपका table बढ़ जाएगा और भी टेबल को बढ़ाना चाहते है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे एंटर कर देंगे इसी तरह आप एंटर करते करते जाएंगे आपका कॉलम रो बढ़ता जाएगा